Hello friends, मेरा नाम है anshul mishra और मेरे चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी अच्छे होंगे। तो आज जो है इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग जो है मोबाइल फ़ोटो कैसे एडिट कर सकते हैं Lightroom पे। ये जो सारी की सारी फ़ोटो आप लोग देख रहे हैं मैंने खुद ही क्लिक की हुई है और इनको खुद एडिट किया है Lightroom पे। अगर आप चाहते हैं कि आप ऐसी फ़ोटो एडिट करना सीख जाएँ तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिए लास्ट तक, मैं आपको यही बताने वाला हूँ आज। इस वीडियो में जो है मैं फ़ोटो एडिट करने वाला हूँ अपने फ्रेंड मनीष की, जो ये है, और इसकी फ़ोटो एडिट करते हैं। सबसे पहले जो है आप फ़ोटो को इंपोर्ट कर लीजिए Lightroom के अंदर। इंपोर्ट कुछ ऐसे होगी और फ़ोटो इंपोर्ट होने के बाद आ जाएगी आपके Lightroom ऐप के अंदर। अब जो है आप लोग Lightroom ऐप ओपन कीजिए और फ़ोटो कुछ ऐसे खुल के आ जाएगी। फ़ोटो लोड हो गई है। सबसे पहले हम लोग जो है इस पर लाइट चेक करेंगे, लाइट वाइट ठीक है या नहीं है, लाइट चेक कीजिए। एक्सपोजर कम ज़्यादा करके देख सकते हैं, अगर कम है तो ज़्यादा कर दीजिए, ज़्यादा है तो थोड़ा कम कर, कर दीजिए। मैंने फ़ोटो जो है सनलाइट में खींची थी तो इसलिए थोड़ा सा कम कर रहा हूँ इसको। और इसके बाद जो है आप हल्का सा कॉन्ट्रास्ट बढ़ा दीजिए, हाईलाइट्स को थोड़ा कम कर दीजिए आप लोग, और शैडोज़ को है थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। इसके बाद आ जाते हैं कलर्स पे, और क्योंकि हमें फ़ोटो जो है कूल टोन में एडिट करनी है तो इसलिए जो हम लोग टेम्परेचर को थोड़ा डाउन करेंगे, सेवन नाइन एट के आसपास कुछ। टिंट को भी हल्का सा कम करेंगे और उसके बाद जो वाइब्रेंस को हल्का सा बढ़ा देंगे, क्योंकि ये जो है चमक के लिए होता है, थोड़ा सा कलर वाइब्रेट हो जाते हैं, और सैचुरेशन को हल्का सा बढ़ा देंगे। उसके बाद जो ये कलर्स आ गए हैं हमारे पास, सबसे पहले आता है रेड कलर, इसको हल्का सा डाउन करेंगे, ल्यूमिनेंस हल्का सा बढ़ा देंगे। और जो ऑरेंज कलर होता है वो होता है स्किन कलर को चेंज करने के लिए, और आप स्किन का कलर चेंज करना चाहते हैं, फेस का, हाथ का, तो उसके लिए ऑरेंज कलर यूज होता है। इसको हल्का सा बढ़ाएंगे ह्यू पे, और लुमिनेंस हल्का सा बढ़ा दिया तो चमक आ गई चेहरे पे। उसके बाद आता है हमारे पास पीला कलर, इसको कम ज़्यादा करके देख लीजिए, हल्का सा चेंज करेंगे, ज़्यादा चेंज नहीं करेंगे इसमें। उसके बाद हमारे पास है ग्रीन कलर, इसमें ज़्यादा कुछ यूज़ तो हो नहीं रहा, हुडी पे है, उसमें हल्का सा चेंज करके देख सकते हैं आप। आपको जो चेंज कलर्स के साथ खेलना पड़ेगा, कोई फिक्स कलर नहीं होते कि आप ऐसा करेंगे तो वैसा हो जाएगा, हर फोटो के लिए अलग अलग होता है। ये जो एक्वा कलर है ये मेनली यूज होता है पानी के लिए, अगर कहीं पे बैकग्राउंड में पानी है कुछ भी है तो उसके लिए एक्वा यूज करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट कलर जो है ये है ब्लू कलर, इसी से सारा खेल डिसाइड होता है, सारी टोन डिसाइड होती है कि आपकी कूल टोन आएगी या नहीं आएगी। ये मेनली जो है स्काई का कलर चेंज करने के लिए यूज होती है और जीन्स का कलर चेंज करने के लिए यूज होती है। इसके बाद है मजेंटा और पर्पल, इनको बिल्कुल सैचुरेशन डाउन कर देंगे।
ये तो अपना कुछ इस तरह से एडिट हो गया है। अभी हम लोग जाते हैं इफेक्ट्स पे। टेक्सचर जो है हल्का सा बढ़ा देंगे क्योंकि इससे जो है एच डी आर इफेक्ट आता है। क्लियरिटी थोड़ी सी बढ़ा देंगे अपनी फ़ोटो की। डी एच हल्का सा कम ज़्यादा कर देख सकते हैं। और उसके बाद है विग्नेट, ऐसे कुछ बोलते हैं इसको। इससे कम करेंगे तो इसको तो जो है साइड में जो हल्का सा ब्लर इफेक्ट आता है, डार्क शैडो टाइप की आती है, उसके लिए यूज करते हैं इसको। ये मिड पॉइंट, फेदर, इसी के ऑप्शन है, इनको कम ज़्यादा करके देख सकते हैं आप। उसके बाद जो नंबर आता है हाईलाइट्स का, हल्का सा बढ़ा दीजिए हाईलाइट को अपनी आप। गेन अमाउंट कम ज़्यादा करके चेक कर सकते हैं आप। मुझे तो है कम पे रखता हूँ, ज़्यादा बढ़ा के नहीं रखता, वरना फ़ोटो कुछ फटी फटी सी आती है फ़ोटो, इसलिए। और इसका जो स्प्लिट टोन है, ये जो है आपका बैकग्राउंड में कलर जो है कैसे दिखेंगे वो मैटर करते हैं। हमें कूल टोन रखना है तो हम एक्वा ब्लू की ओर लेके जाएंगे इसको। अगर आपको वार्म टोन रख रखनी थी तो आप जो है येलो ऑरेंज के आसपास रखते हैं, लेकिन हमें कूल टोन रखनी है। इसको जो है हल्का सा येलो के पास रखेंगे क्योंकि हमारे जो कपड़े पे कलर है पीला वाला उसको दिखाना है, और जो पीछे बैकग्राउंड में आपको वो ऑरेंज टाइप का दिख रहा है सीट पे, उसके लिए। हमारी फाइनल फ़ोटो कुछ ऐसी आ गई है, देख सकते हैं आप लोग। अभी आप हल्का सा अगर एक्सपोजर कम ज़्यादा करके देखना चाहें तो देख सकते हैं। फ़ोटो पे एक्सपोजर ठीक ही लग रहा है तो हम लोग चेंज नहीं करेंगे इसे। इसके बाद जब फ़ोटो को सेव कर लीजिए। फ़ोटो सेव हो जाने के बाद आप एक काम और कर सकते हैं, मेरी तरफ से टिप है, अगर आप चाहते हैं कि फ़ोटो को बार बार एडिट ना करना पड़ा ना करना पड़े तो उसके लिए जो है आप इसका प्रीसेट बना लीजिए। प्रीसेट कुछ ऐसे बनेगा, क्रिएट प्रीसेट पे क्लिक करें, जिस नाम से भी सेव करना वो नाम सेव कर दीजिए। प्रीसेट बनाने का फ़ायदा ये होगा कि आपको हर फोटो बार बार एडिट नहीं करनी पड़ेगी। जैसे ये चार पांच फ़ोटो हैं, मैं चाहता हूँ कि इन्हें दोबारा फिर से उतनी मेहनत ना करनी पड़े, तो इनको जो है फिर से इंपोर्ट किया Lightroom पे। ये फ़ोटोज़ आ गए हमारे सामने। अब हम सिर्फ पाँच से दस सेकंड का टाइम लगेगा, फिर से सारी फ़ोटो वैसी एडिट हो, हो जाएंगी जितना भी हमें टाइम लगा था पुरानी वाली फ़ोटो एडिट करने में। सीधे प्रीसेट पे गए, कॉपी किया और देखिए सारी सेटिंग्स और सारे कलर्स एडिटिंग इस पर कॉपी हो गई है। और ये हमारी तीसरी फ़ोटो है, इस पर एडिट करते हैं। देखिए आप लोग बिल्कुल अच्छे से कलर खुल के आ गए इस पर। और सिर्फ पाँच से दस सेकंड का टाइम लगा होगा फ़ोटो एडिट करने में। सिर्फ जो पहली फ़ोटो थी उसी को एडिट करने में टाइम लगा, बाकी फ़ोटो तो पाँच से दस सेकंड में ख़त्म हो रही है। पूरा खेल ख़त्म हो रहा फ़ोटोज़ का। ये देखिए कितनी गजब, कोई बता नहीं सकता कि फ़ोटो मोबाइल से खींची गई है, कैमरे से खींची गई हुई है। आपको जो थोड़ा समझना पड़ेगा फ़ोटो की टोन किस टाइप की है। अगर आप वार्म टोन में करना चाहते हैं तो वैसी, और कूल टोन में करना चाहते हैं तो उस तरह से एडिट करना पड़ेगा।
अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर देना, कमेंट कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। और इस वीडियो के लिए मेरा टारगेट है पाँच सौ लाइक्स का। अगर पाँच सौ लाइक आ गए इस वीडियो में तो मैं इसका दूसरा पार्ट बनाऊंगा मोबाइल फोटोग्राफी एडिटिंग का। मिलते हैं अगले वीडियो में।